Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं शुभम अरोड़ा, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में बात करेंगे Kazan Federal University के एंट्रेंस एग्जाम के बारे में, जिसमें हम जानेंगे एग्जाम की डेट्स के बारे में और जानेंगे Syllabus pattern के बारे में और जानेंगे Exam pattern के बारे में। तो जैसे कि आप जानते हैं, Kazan Federal University रशिया की टॉप यूनिवर्सिटीज में से एक है, जहां पे इंग्लिश मीडियम में एमबीबीएस कराई जाती है। और यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, जिसमें आपका मेरिट लिस्ट में नाम आना चाहिए। 2021 सेशन में एडमिशन लेने के लिए इस बार थ्री वेव्स आई हैं और थ्री वेव्स हैं different different months. First wave है जून के मंथ में, तो जो जून की डेट्स हैं वो हैं फिफ्टींथ जून से लेके ट्वेंटी फोर्थ जून तक। नेक्स्ट वेव है जुलाई में, जो कि सेकंड वेव है, तो उसकी डेट्स रहेंगी ट्वेल्थ जुलाई से लेके ट्वेंटी एट्थ जुलाई तक। नेक्स्ट वेव है अगस्त में, तो अगस्त की जो डेट्स रहेंगी वो रहेंगी ट्वेंटी अगस्त से लेके ट्वेंटी सिक्स अगस्त तक। तो आप इन तीनों वेव्स में से किसी में भी एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं। तो सबसे बड़ी जो कंफ्यूजन रहती है स्टूडेंट्स के बीच वो ये रहती है कि क्या ये एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो आपको रशिया जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका ये एग्जाम होगा ऑनलाइन मोड में कंडक्ट कराया जाएगा। और इसमें एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चंस आएंगे, जैसे कि सब्जेक्टिव टाइप होते हैं जो आपके नीट में आते हैं, कुछ उसी तरह से ही आपके इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो तीन सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे। First is chemistry, second is biology and third is English. तो आपको इन तीनों में स्कोर करना होता है, लेकिन आपको केमिस्ट्री में स्कोर करना होता है फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड और बायोलॉजी में स्कोर करना होता है फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड, लेकिन आपको इंग्लिश में स्कोर करना होता है फोर्टी आउट ऑफ हंड्रेड। और जो मैंने आपको स्कोर बताई ये मिनिमम स्कोर आपको क्वालिफाई करने के लिए, जैसे आपको नीट क्वालिफाई करना पड़ता है, कुछ उसी तरह से इस एग्जाम को भी क्वालिफाई करना पड़ता है। लेकिन जो एडमिशन होता है वो होता है बेसिकली मेरिट बेस पे, यानी कि रिजल्ट वाले दिन एक मेरिट लिस्ट आएगी, जिस भी स्टूडेंट ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया होगा उसको प्रेफरेंस देते हुए एडमिशन मिल जाएगा। इसमें आपको दो पॉजिटिव न्यूज़ बताता हूँ, वो क्या है, अगर आपने आइल्स दे रखा है तो आपको इंग्लिश का एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। तो आप इसमें अब ये मत सोचना कि हमने इंग्लिश का एग्जाम देके आइल्स दे लेते हैं और हमें इंग्लिश का एग्जाम यहाँ पे नहीं देना पड़ेगा। तो जो यहाँ का इंग्लिश का एग्जाम होता है वो काफ़ी ईजियर होता है आइल्स से। और अगली पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि आपकी इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। अब बात करते हैं Syllabus के बारे में। तो Syllabus आता है इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास से। जितना भी आपने इंडिया में पढ़ा होता है इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास में, सारा जो क्वेश्चन पेपर होता है वो उसी में से आता है। अब जैसे केमिस्ट्री की बात कर ली जाए तो atoms, molecule, periodic table, chemistry in everyday life, electronic configuration, तो कुछ इस तरह से केमिस्ट्री में जो क्वेश्चन होते हैं पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं बायोलॉजी के बारे में। तो बायोलॉजी में क्वेश्चंस आते हैं जैसे कि सेल से आ गया, फंजाई, बैक्टीरिया, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो इन सबसे ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है इंग्लिश। इसमें आपसे फिल इन द ब्लैंक्स के टाइप में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे आपको कोई सेंटेंस दे दिया जाता है और उसमें आपको उसमें आंसर देना होता है, जिसमें आपकी ग्रामर बेसिकली चेक की जाती है। और आपसे पूछे जाते हैं टेंसेज, एडजेक्टिव्स, तो जितनी भी इंग्लिश की ग्रामर की जो चीज़ें होती हैं सारी पूछी जाती हैं इसमें। Kazan Federal University का जो एंट्रेंस एग्जाम होता है वो चलता है चार दिन तक।
जिसमें आपसे फर्स्ट डे में पूछा जाता है केमिस्ट्री, और सेकंड डे में आपसे पूछी जाती है बायोलॉजी, और थर्ड डे में आपसे पूछी जाती है इंग्लिश। अब फोर्थ डे बचता है, तो फोर्थ डे होता है रिजर्व डे। अगर आप केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश में से कोई भी एग्जाम नहीं दे पाए तो आप फोर्थ डे को आप एग्जाम वो दे सकते हैं। अब रीज़न इसके पीछे कोई भी हो सकता है, क्या पता आपके नेट में इशू हो जाए और कोई भी ऐसा कोई इशू हो जाए जिस वजह से आप एग्जाम ना दे पा रहे हो, तो आप फोर्थ डे को अपना एग्जाम ये दे सकते हैं। और जो आपका एग्जाम होगा ये होगा थ्री आवर्स का, यानी कि केमिस्ट्री के लिए भी थ्री आवर्स, बायोलॉजी और इंग्लिश के लिए भी थ्री आवर्स। तो ये बात कर ली हमने इस वीडियो में Kazan Federal University के एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है तो मुझसे नीचे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं Kazan Federal University के लिए तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे कॉल करके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अगर लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और वीडियो को शेयर कर दे। Thank you for watching it.